नमस्कार। जानेंगे किन कृषि फसलों में अगले हफ्ते कमाई के मौके मिलेंगे और जो मेजर agri कमोडिटीज़ हैं उनमें क्या रुझान देखने मिलेगा। तो शुरुआत एडिबल oil कॉम्प्लेक्स में soyabean से करते हैं। हमने देखा कि soyabean में 8000 के करीब से एक बिकवाली का माहौल देखने मिला और 7800 के करीब की क्लोजिंग दिखाई दी है। ऐसा लगता है कि ये जो मुनाफा वसूली का दौर है ये कुछ समय और चलेगा और 7650 तक के स्तर हमें soyabean में देखने मिलेंगे। तो पिछले कुछ हफ्तों से हम देख रहे हैं कि 8000 के ऊपर फ़िलहाल जो price है वो नहीं जा रही है। अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में भी हल्का सा दबाव देखने मिला है, तो उसका असर हमें soyabean में देखने मिलेगा। वहीं रिफाइंड oil में भी हम देखेंगे कि जो क्लोजिंग देखी गई है वो 1600 से लगातार एक बार एक प्रेशर बनता हुआ दिखाई दे रहा है, तो ऊपरी स्तरों से दबाव है। ऐसा लगता है कि अगले हफ्ते की शुरुआती दिनों में 1530 से 1540 तक के स्तर हमें देखने मिले रिफाइंड oil में, और उसके बाद वहाँ से दोबारा तेज़ी की शुरुआत हो सकती है। लेकिन फ़िलहाल लगभग दो से ढाई फीसदी की नरमी प्राइजेस में देखने मिल सकती है। वहीं अगर कैस्टर सीड की बात करें तो यहाँ पर भी हमने 7400 के ऊपर के स्तर देखे थे, लेकिन जो क्लोजिंग दी गई है वो 7200 के नीचे दी है मार्केट ने, और ऐसा लगता है कि यहाँ से एक करेक्शन जारी रहेगी, यानी price पे दबाव ऊपरी स्तरों पे बना रहेगा। 7300, 7320 का एक इमीडिएट रेजिस्टेंस है, वहाँ से बिकवाली की जा सकती है और ऐसा लगता है कि 7050 का एक इमीडिएट लक्ष्य लिया जा सकता है और उसके बाद लगभग 6900 यानी 7000 नीचे के भी के नीचे के भी लेवल्स हमें देखने मिल सकते हैं। हालांकि पोजिशनल ट्रेंड जो है वो अभी भी फर्म है, हम काफ़ी नए ऊंचाइयाँ आने वाले कुछ महीनों में देखेंगे, लेकिन अगर एक हफ्ते से दस दिनों की बात करें तो ऐसा लगता है कि जो नाम है उनमें दबाव देखने मिल सकता है। वहीं अगर एनसेक्स कॉटन की अगर ट्रेंड की बात करें तो लगातार तेज़ी बनी हुई है। पैंतालीस हज़ार के ऊपर के स्तर भी देखे गए हैं और चवालीस हज़ार चार सौ की क्लोजिंग देखी गई है। आ, कुछ समय तक ये करेक्शन जारी रह सकती है, जहां पर फोर्टी थ्री एट हंड्रेड से फोर्टी थ्री सेवन हंड्रेड तक दाम फिसल सकते हैं, लेकिन पोजिशनल रुख जो है यहाँ पर जो रुझान है वो ऊपर की तरफ ही है और अब भी ऐसा लगता है कि छियालीस हज़ार का जो लक्ष्य है हमने पहले भी डिस्कस किया है वो अभी भी पेंडिंग है, वो हासिल हो सकता है। वहीं अगर मेंथा oil की बात करें तो हमने लगभग सौ रुपये की करेक्शन आते हुए देखी है, एक हज़ार साठ से आ, के करीब के लोज बनते हुए देखे एक हज़ार एक सौ साठ के करीब से। आ, अब ऐसा लगता है लेकिन कि यहाँ से जो निवेशक हैं वो दोबारा मांग कर सकते हैं मेंथा oil की। तो यहाँ से एक शॉर्ट कवरिंग की उम्मीद दिखाई दे रही है। 1120 तक के लक्ष्य हमें दो हफ्ते के पर्सपेक्टिव से दिखाई दे सकते हैं, तो करंट लेवल से बाइंग की जानी चाहिए, ऐसा मेरा मानना है अपसाइड में 1120 के लक्ष्य के लिए। वहीं ग्वार कॉम्प्लेक्स में हमने ग्वार सीड और ग्वार गम दोनों में ही मुनाफा वसूली आते हुए देखी है, लेकिन इन स्तरों से ऐसा लगता है कि डाउनसाइड जो होगा वो लिमिटेड होगा और ऊपरी स्तरों के आसपास दोबारा जो दाम है दिख सकते हैं। पहला लक्ष्य जो ग्वार सीड में लिया जा सकता है वो है 6500 का और सिमिलरली ग्वार गम में लगभग 12900 का एक लक्ष्य लिया जा सकता है। हालांकि अगर हम मीडियम टर्म की बात करें यानी नेक्स्ट तीन से चार हफ्तों की, तो ऐसा लगता है कि ग्वार सीड में दोबारा 6700 तक जाने की जो एक संभावना है वो बनी हुई है। वहीं ग्वार गम में 13200 का स्तर जो है वो रिगेन हो सकता है। तो दोनों ही ग्वार गम ग्वार सीड में दोबारा तेज़ी शुरू होने की आशंका बनी हुई है। आ, मसाला कॉम्प्लेक्स में अगर हम देखें तो हमने हल्दी में करेक्शन आते हुए देखी है। ऊपरी स्तरों से दस हज़ार से लगभग नौ हज़ार तक के फॉल हमने देखा है पिछले दो हफ्तों में, और ऐसा लगता है कि इनिशियली ये करेक्शन जारी रह सकती है, लेकिन डाउनसाइड जो होगा वो लिमिटेड होगा। 8800 से ज़्यादा नीचे जाती हुई नहीं दिखती है इस फॉल में। और निचले स्तरों से बाइंग के रिकमेंडेशन में देना चाहूँगा 9200 के लक्ष्य के लिए। उसी प्रकार अगर हम जीरे की बात करें तो ऐसा लगता है कि 22,600 के करीब की क्लोजिंग है। हल्की मुनाफा वसूली यहाँ पर देखने मिलेगी, जहाँ पर दाम हो सकता है कि बारह बाईस हज़ार दो सौ तक भी जाएँ इनिशियली, लेकिन ओवरऑल जो रुख है वो ऊपर की तरफ बना हुआ है और दोबारा तेईस हज़ार दो सौ तक के स्तर देखने मिलेंगे। तो जो भी मुनाफा वसूली देखने मिले वहाँ पर दोबारा बाइंग पोजीशन बनाई जा सकती है। तीनों ही मसाला कॉम्प्लेक्स में तीनों ही कमोडिटीज़ में सबसे ज़्यादा जो फ़िलहाल अच्छा दिख रहा है वो धनिया है, और ऐसा लगता है कि धनिया में हमें तेरह हज़ार के जो लेवल है काफ़ी जल्दी दोबारा छूता हुआ बाज़ार दिखेगा। तो यहाँ पर भी मार्केट लेवल्स पे ही यानी जब बाज़ार खुलता है सोमवार को तो जो मार्केट लेवल होंगे वहाँ पर ख़रीदारी की जा सकती है बारह हज़ार एक सौ के स्टॉप लॉस के साथ। तेरह हज़ार और उसके बाद तेरह हज़ार तीन सौ, ये दो लक्ष्य शॉर्ट टू मीडियम टर्म के लिए लिए जा सकते हैं। तो ये था एक जायज़ा कि आने वाले कुछ दिनों में और कुछ हफ्तों में जो मेजर agri कमोडिटीज़ हैं यानी कृषि फसलों में हमें क्या रुझान देखने मिलेगा। धन्यवाद।
अब नहीं जाना पड़ेगा कहीं। बिग ब्लिस 10 मिनट में लाएगा आपके घर दूध और दही। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।